कल का मार्केट कैसा रहेगा, कल market gap up, gap down या फिर फ्लैट खुलेगी, जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें। तो स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर option trading technicalanalysis में। तो फटाफट से लाइक कर दे, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूले, जरूर क्लिक कर लें। अब चलिए अब हम कल का ट्रेड प्लान करते हैं। तो देखिए दोस्तों, पहले हम देखेंगे बैंक निफ्टी और उसके बाद देखेंगे निफ्टी फिफ्टी और फिर निफ्टी। तो आप लोग देख सकते हैं हम बैंक निफ्टी के चार्ट के ऊपर हैं। आज के दिन क्या हुआ, आज के दिन bank Nifty gap up opening हुई और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं बढ़िया मूवमेंट देखने को मिला आज के दिन बैंक निफ्टी के अंदर। अगर आप लोगों ने कल वाला एनालिसिस का वीडियो नहीं देखा है तो जाकर के आप लोग देख सकते हो। अब चलिए बिना देरी करते हुए कल का ट्रेड प्लान करते हैं। अब जो हमारा बैंक निफ्टी के अंदर इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 44,630 का। अब मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर जल्दबाजी के अंदर कॉल की एंट्री नहीं लेना है। जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी या फिर इस लेवल के ऊपर 30 मिनट सस्टेन कर जाती है और बुलिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहां पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और यहां तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला रेजिस्टेंस होगा 44,730 का। यहां पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी फ्लैट खुलती है, जहां पर आज के दिन क्लोजिंग दी है जो कि लेवल है 44,461 का, अगर यहां पर फ्लैट खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर कॉल और पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है। जब इस लेवल को यहां पर ब्रेकआउट कर देगी, जो कि लेवल है 44,540 का, तब आप लोग यहां पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और ये दो टारगेट के लिए जा सकते हैं। अब जो हमारा बैंक निफ्टी के अंदर इंपॉर्टेंट सपोर्ट निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 44,360 का। अब मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर जल्दबाजी के अंदर पुट की एंट्री नहीं लेना है। जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी या फिर इस लेवल के नीचे 15 मिनट सस्टेन कर जाती है, तब आप लोग यहां पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और यहां तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला सपोर्ट होगा 44,220 का। यहां पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं।
अब जो हमारा निफ्टी फिफ्टी के अंदर इंपोर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आ रही है, वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 19,440 का। अब मान लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर जल्दबाजी के अंदर कॉल की एंट्री नहीं लेना है। जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और बुलिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला रेजिस्टेंस होगा, जो कि एक साइकोलॉजी का भी लेवल होगा 19,500 का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। ध्यान में रहे, अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेती है तो इस लेवल के ऊपर रिट्रेसमेंट पर ही आप लोगों को यहाँ पर एंट्री लेना है, नहीं तो आप लोग यहाँ पर ट्रैप के अंदर फंस सकते हो। अब मान लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी फ्लैट खुलती है, जहां पर आज के दिन क्लोजिंग दी है, जो कि लेवल है 19,380 का, अगर यहां पर फ्लैट खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर कॉलर पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है। जब इस लेवल को यहां पर ब्रेकआउट करेगी, जो कि लेवल है 19,400 का, तब आप लोग यहां पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और ये दो टारगेट के लिए जा सकते हैं। अब जो हमारा निफ्टी फिफ्टी के अंदर इंपोर्टेंट सपोर्ट निकल के आ रही है, वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 19,350 का। अब मान लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के नीचे Gap Down खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर जल्दबाजी के अंदर पुट की एंट्री नहीं लेना है। जब इस लेवल के नीचे 15 मिनट सस्टेन कर जाती है या फिर इस लेवल पर दोबारा रिट्रेस करने आती है और बियरिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला सपोर्ट होगा 19,280 का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब जो हमारा फिन निफ्टी के अंदर इंपोर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आ रही है, वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 19,780 का। अब मान लीजिए अगर कल के दिन फिन निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर जल्दबाजी के अंदर कॉल की एंट्री नहीं लेना है। जब इस लेवल के ऊपर अप्रोक्सीमेट 30 मिनट सस्टेन कर जाती है या फिर इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला रजिस्टेंस होगा 19,460 का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन फिर निफ्टी फ्लैट खुलती है, जहां पर आज के दिन क्लोजिंग दी है, जो कि लेवल है 19,708 का, अगर यहां पर फ्लैट खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर जल्दबाजी के अंदर कॉल और पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है। जब इस लेवल को यहां पर ब्रेकआउट करेगी, जो कि लेवल है 19,730 का, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और ये दो टारगेट के लिए जा सकते हैं। अब जो हमारा फिन निफ्टी के अंदर इंपोर्टेंट सपोर्ट निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 19,650 का। अब मान लीजिए अगर कल के दिन फिन निफ्टी इस लेवल के नीचे Gap Down खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर जल्दबाजी के अंदर पुट की एंट्री नहीं लेना है। जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और बियरिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे तब आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला सपोर्ट होगा 19,570 का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। तो आशा करता हूं बैंक निफ्टी, निफ्टी 50 और फिन निफ्टी की सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि कल के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।